हेलो एवरीवन, मेरा नाम है ईशान श्रीवास्तव और मैं आप सबका welcome करता हूं अपने YouTube channel Srijan the civil forum में। हम आपके सामने आ गए हैं Current Affairs Super Series का सेकंड पार्ट लेकर और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Current Affairs जो कि यूनियन कैबिनेट से रिलेटेड हैं। हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि कौन सी मिनिस्ट्री किस मिनिस्टर के अंडर में आती है और वो कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट है जिनके बारे में हमें जानना ज़रूरी है। सो फॉर that set, अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को नहीं देखा है, प्रीवियस वीडियो को अब तक चेकआउट नहीं किया है, तो आप Current Affairs Super Series के फर्स्ट पार्ट को ऊपर आई बटन पे क्लिक करके वीडियो के एंड में देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, who is the president of India right now? Obviously ये क्वेश्चन काफ़ी ईजी है, लेकिन अगर हम यूनियन कैबिनेट की बात करें, अगर हम इंडिया की बात करें, तो बातें हमेशा प्रेसिडेंट से ही स्टार्ट होनी चाहिए। और we all know that कि प्रेजेंट टाइम में जो इंडिया के प्राइम, अ, प्रेसिडेंट हैं वो है रामनाथ कोविंद जी। तो आंसर होगा option B. Question number 2 is, who is the vice president of India? Option A है Narendra Modi, B Amit Shah, C Venkaiah Naidu and D none of the above. तो इसका आंसर होगा C Venkaiah Naidu. Now question number 3 is, which of the following department is not under the Narendra Modi? Narendra Modi ji के अंडर में कौन सा डिपार्टमेंट नहीं आता है? आप जानते हैं कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के अंडर में कई सारे डिपार्टमेंट हैं। तो इसमें से ऑप्शन ए है department of space, B department of atomic energy, C department of personnel and pension and D ministry of textiles. तो इसमें से हमारा जो आंसर होगा वो होगा मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल, क्योंकि option A, B and C ये तीनों अंडर the prime minister ही आते हैं। ओके, इस यूनियन कैबिनेट मीटिंग में जो फाइनलाइज हुआ है उसमें ए, बी एंड सी तीनों मिस्टर नरेंद्र मोदी जी के ही अंडर में हैं। Question number 4 is, who is the home minister of India? गृह मंत्री कौन है भारत के? ठीक है, option A is Amit Shah, option B is Rajnath Singh, option C is Nitin Gadkari and option D is Piyush Goyal. तो ये question one of the simplest question में से एक है, क्योंकि हम सब लोग जान रहे हैं कि इस समय इंडिया के गृह मंत्री कौन है, तो he is Amit Shah ji, जो कि बहुत ही काबिल रणनीतिकार माने जाते हैं और इस समय बीजेपी की डोमिनेंस का एक सबसे बड़ा रीज़न अगर कोई है तो मिस्टर अमित शाह जी ही हैं। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर हो जाएगा answer A. Now the next question is, who is the defence minister of India? Bharat के रक्षा मंत्री कौन हैं? Option A Amit Shah, option B Rajnath Singh, option C Nitin Gadkari and option D Piyush Goyal. तो अगेन सिंपल क्वेश्चन है, आप नंबर ऑफ टाइम्स पेपर में इसको पढ़ चुके होंगे, बा-, मतलब काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड नाम है, तो इसके आंसर होंगे answer number B Rajnath Singh ji. Okay, ये बीजेपी के सबसे ज़्यादा वरिष्ठ नेता में से एक हैं जिन्होंने अपनी पूरी लाइफ बीजेपी को समर्पित की है। ठीक है, तो अगेन हमारे डिफेंस मिनिस्टर कौन है? Rajnath Singh ji.
Six is who is the finance minister of India. ठीक है, भारत के वित्त मंत्री कौन है? और ये सबसे पॉपुलर क्वेश्चन में से एक बनेगा। क्यों? क्योंकि ऐसा बहुत ही कम होता है जब किसी भी कंट्री की फाइनेंस मिनिस्ट्री को कोई फीमेल संभालती है। तो अगेन आप समझ गए होंगे कि यहाँ पे आंसर क्या होगा, option number C Nirmala Sitharaman ji. ठीक है, तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो गया answer number C. Now next question is who is the MSME minister of India. MSME आप जानते हैं जिसका फुल फॉर्म होता है medium small and micro enterprises, जो कि भारत में नए उद्योगों को उत्पन्न करने के लिए, उसको फाइनेंस करने के लिए, उसको हेल्प करने के लिए जाना जाता है। तो इस डिपार्टमेंट को जो लीड कर रहे हैं इस समय वो हैं answer number C Nitin Gadkari ji, जो कि अगेन बीजेपी के बहुत ही बड़े और बहुत ही वरिष्ठ नेता हैं। ठीक है, तो यहाँ पे पीयूष गोयल, सदानंद गौड़ा, नितिन गडकरी और स्मृति ईरानी में से ऑप्शन नंबर सी यानी कि Nitin Gadkari will be our right answer. MSME का पूरा नाम याद रखिएगा, medium small and micro enterprises या micro small and medium enterprises. Okay, now question number eight is who leads the ministry of external affairs. External affairs मतलब क्या? विदेश मंत्रालय। इन शॉर्ट हमारे विदेश मंत्री कौन है? Then option number A is Sadananda Gowda, option number B is Nitin Gadkari, option number C is S Jaishankar and option number D is Arjun Munda. तो आंसर होगा हमारे विदेश मंत्री प्रेजेंट टाइम में एस जयशंकर हैं। Question number nine is who leads the department of women and child development. अब ये एक काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड क्वेश्चन है क्योंकि अभी पिछले कुछ दिनों से ये डिपार्टमेंट बहुत ही ज़्यादा सुर्खियां बटोर रहा है। ठीक है, हमारे पास चार ऑप्शन हैं, Piyush Goyal, option number B Ramvilas Paswan, option C Smriti Irani and option D Narendra Singh Tomar. तो इनका आंसर होंगे आंसर नंबर सी यानी कि स्मृति ईरानी। लगातार पिछले कुछ दिनों से स्मृति ईरानी का नाम हाईलाइटेड है। ठीक है, ऐसा लगातार हो रहे क्राइम्स की वजह से हो रहा है जो कि वुमेन्स और चाइल्ड्स के ऊपर किए जा रहे हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी आप याद रखिएगा, इसका आंसर होगा। Question number ten, who leads the ministry of road transportation and highways. ठीक है, तो इसको एक तरह से ऐसे भी कह सकते हैं कि यातायात मंत्री हमारे कौन हैं। ठीक है, तो सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय आता है। Option number A Ramvilas Paswan, option number B Nitin Tomar, option number C Nitin Gadkari and D none of the above. तो अगेन इजी क्वेश्चन है, दसवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सी नितिन गडकरी। ठीक है, इससे पहले भी हम लोगों ने इनका अभी नाम सुना है इसी वीडियो में। ठीक है, तो ऑप्शन सी नितिन गडकरी। आप ऐसा करिएगा कि जिस जिस भी लीडर का नाम आप एक से ज़्यादा डिपार्टमेंट में देख रहे हैं उनको आप अलग से नोट कर लिया करिए, तो इससे आपको क्वेश्चंस को टैकल करने में आसानी मिलेगी। Okay, now the next question is who is the railway minister of India. Bharat के रेल मंत्री कौन हैं? अमित शाह नहीं हो सकते, होम मिनिस्टर हैं। एस जयशंकर नहीं हो सकते, विदेश मंत्रालय ये देखते हैं। राहुल गांधी नहीं हो सकते क्योंकि विपक्ष के हैं। दो बचा कौन? ऑप्शन नंबर सी यानी कि Piyush Goyal. Then our right answer is Piyush Goyal, option number C.
Question number twelve, who leads the ministry of tribal affairs? आदिवासी मामलों का मंत्रालय किसके अंतर्गत आता है? ठीक है, हमारे इंडिया में अभी भी बहुत से ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पे जनजाति, अनुसूचित जनजाति या फिर ट्राइबल्स जो होते हैं, जो आदिवासी इलाके हैं, वो अभी भी डोमिनेट करते हैं। जैसे छत्तीसगढ़ का कुछ हिस्सा है, हमारा अंडमान निकोबार का कुछ हिस्सा है, ठीक है। तो ये इलाकों में अभी भी आदिवासी काफ़ी मात्रा में रहते हैं और इनका अपना खुद का एक जीवन शैली है और ये एक्सटर्नल चीज़ों से काफ़ी ज़्यादा कटआउट है, एक्सटर्नल डेवलपमेंट से काफ़ी कटआउट हैं। तो ऐसे अफेयर्स को मैनेज करने के लिए जो मंत्रालय बनाया गया है उसको बोलते हैं मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स, और इस समय इसको लीड कर रहे हैं ऑप्शन सी यानी कि अर्जुन मुंडा जी। ठीक है, अर्जुन मुंडा इस समय इंडिया के मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स को लीड करते हैं। ठीक, question number thirteen is who is the law and justice minister of India, यानी कि भारत के कानून मंत्री कौन है? ठीक है, A Ravishankar Prasad, B S Jaishankar, C Narendra Modi, D Venkaiah Naidu. अब इस क्वेश्चन को आप एलिमिनेशन टेक्निक से भी कर सकते हैं। वेंकैया नायडू हो नहीं सकते क्योंकि वो हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं, नरेंद्र मोदी जी हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, एस जयशंकर जी हमारे विदेश मंत्री हैं, तो बचा कौन? Option number A Ravishankar Prasad. तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर होगा Ravishankar Prasad. Now the next question is who is the HRD minister of India, यानी कि भारत के मानव संसाधन विकास मंत्रालय मंत्री कौन हैं? तो अगेन इसको भी आप क्या कर सकते हैं, आप एलिमिनेशन टेक्निक से भी कर सकते हैं, या फिर सिंपली मैं कहूँ कि option number A Ravishankar Prasad, B Ramesh Pokhriyal, C Harshvardhan और डी धर्मेंद्र प्रधान। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा option number B Ramesh Pokhriyal. Question fifteen is who leads the Ministry of Heavy Industries and Public Enterprises? One of the most important question में से एक है इस समय। क्यों? क्योंकि इस समय जो इंडस्ट्रियलाइजेशन का हाल हो रहा है उसके लिए जो डिपार्टमेंट आपका उत्तरदायी है वो यही डिपार्टमेंट है। ओके, तो इसके उत्तरदायी कौन नेता है, कौन मंत्री हैं? तो उसका आंसर हो सकता है आपका ऑप्शन ए गिरिराज सिंह या प्रकाश जावड़ेकर, सी गजेंद्र सिंह शेखावत या D none of the above. तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट आंसर आएगा B Prakash Javadekar will be our right answer, जो कि इस समय ministry of heavy industries and public enterprises को देखते हैं। आपने पढ़ा भी होगा अगर आपने इकोनॉमिक्स पढ़ी है तो हमारी फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड ये तीनों फाइव ईयर प्लान जो थे वो बेसिकली हम लोग के जो इंडस्ट्रीज थे उसी पे फोकस थे। तो आप समझ सकते हैं कि ये इंडस्ट्रीज़ जो होती हैं, ये हम लोग के जो पी एस यूज़ होते हैं वो इंडिया के डेवलपमेंट के लिए कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। और जब ये इंटरप्राइजेज इतने इंपॉर्टेंट है तो इससे रिलेटेड मिनिस्ट्री भी हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। Okay, so sixteen question is who leads the ministry of environment forest and climate change. पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय किसके अंतर्गत आता है? Option A Giriraj Singh, option B Prakash Javadekar, option C Gajendra Singh Shekhawat and option D Mahendra Nath Pandey. तो हमारा करेक्ट आंसर होंगे प्रकाश जावड़ेकर जी।
Question number 17, who is the chairman of Rajya Sabha? Rajya Sabha के चेयरमैन कौन है? सिंपल क्वेश्चन है, option number B Venkaiah Naidu. हम जानते हैं कि जो राज्यसभा के चेयरमैन होते हैं वो हमारे उपराष्ट्रपति यानी कि वाइस प्रेसिडेंट होते हैं। तो सिंपल सा आंसर आया हमारा option number B Venkaiah Naidu. Question number 18, who is the deputy chairman of Rajya Sabha? Rajya Sabha के उप चेयरमैन कौन है? Option A Desh Deepak Verma, option B Harivansh Narayan, option C Ghulam Nabi Azad and option D Om Birla. तो आंसर हो जाएगा हरिवंश नारायण, जो कि उप चेयरमैन हैं, जो कि वेंकैया नायडू जी के एब्सेंस में राज्यसभा के काम को संभालते हैं। Question number 19, who is the speaker of Lok Sabha? Lok Sabha के स्पीकर कौन है? सिंपल सा क्वेश्चन है। A Snehlata Srivastava, B Om Birla, C Adhir Ranjan Chowdhury, D Narendra Modi. अब देखिए ऑप्शन सी और ऑप्शन डी तो नहीं हो सकता क्योंकि अधीर रंजन चौधरी कांग्रेस के हैं, नरेंद्र मोदी जी हमारे प्रधानमंत्री हैं। तो अब ए और बी में से ही हमको चूज करना है, तो हमारा करेक्ट आंसर होंगे B Om Birla. And the last question of this video is who is the leader of opposition in Lok Sabha? Lok Sabha में विपक्ष के मुखिया कौन हैं? विपक्ष के हैं तो नरेंद्र मोदी जी नहीं हो सकते, ऑप्शन नंबर ए ऐसे ही कैंसिल हो गया। अब बी सी एंड डी में से चूज करना है। B Rahul Gandhi, C Sonia Gandhi, D Adhir Ranjan Chowdhury. यहाँ पे मैक्सिमम लोग राहुल गांधी या सोनिया गांधी पर टिक करते हैं, बट आपको याद रखना है लोकसभा में विपक्ष के मुखिया हैं अधीर रंजन चौधरी जी, तो correct answer will be D Adhir Ranjan Chowdhury. तो इसी के साथ ये पार्ट एंड होता है। अगर आपने हमारा Current Affairs Super Series का फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो आप आई बटन पे क्लिक करके उसे देख सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप टेक्निकल और नॉन टेक्निकल से रिलेटेड क्विजेस देना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में दिए हुए पिन कमेंट में जो लिंक है उसे क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हैं। उस टेलीग्राम चैनल पे आपको number of study materials technical as well as non technical के मिल जाएंगे, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। तब तक के लिए बाय बाय, स्टे सेफ।